हेलो दोस्तों, मैं अभिराज त्रिवेदी आप सभी का स्वागत करता हूं विकास STUDY circle के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, पिछली Hindi की क्लास में हम लोगों ने एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक तद्भव और तत्सम इन पे चर्चा की थी। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि आपकी आगामी परीक्षा UP triple S C P E T की दृष्टि से तद्भव तत्सम, शुद्ध अशुद्ध वर्ण, वर्तनी शब्द, विलोम शब्द, ये सारे बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो दोस्तों, उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम लोग कुछ महत्वपूर्ण विलोम शब्दों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो के साथ अंत तक जरूर बने रहें। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर करें। चलिए दोस्तों, बिना समय गंवाए शुरू करते हैं आज की क्लास को। विलोम शब्द, विलोम शब्द, विलोम शब्द आप सभी लोग जानते होंगे कि विलोम होता क्या है, विपरीत, किसी शब्द का विपरीत, जैसे दिन का रात, ये होता है विलोम। आप सभी लोग इससे चीज़ से परिचित होंगे। और UP triple S C P E T की अगर बात करें तो एक से दो नंबर के क्वेश्चन विलोम शब्द से जरूर आएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला है अस्त्रीकरण। पहला है अस्त्रीकरण, इसका विलोम क्या होगा? इसका विलोम होगा निरस्त्रीकरण। अगला है दोस्तों आई, इसका विलोम होगा शुष्क। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना। जैसा कि मैंने आप लोगों को तद्भव तत्सम शब्द पढ़ाते टाइम बताया था कि आप लोग अब जो फेमस हैं उन पे ध्यान दीजिए, लेकिन उतना उससे अधिक कहीं ध्यान दीजिए वो शब्द जो नए हों आप लोगों के लिए, क्योंकि अब एग्ज़ामिनर परीक्षाओं में जो आमतौर पे चल रहे हैं वो वहाँ से क्वेश्चन नहीं बनाते हैं। वो जो नए शब्द होंगे जिन जिनसे आप कभी परिचित नहीं हुए होंगे या कभी आपने पढ़ा नहीं होगा, ऐसे ही शब्दों को वो आपके पेपर में रखते हैं। तो दोस्तों, आप लोग जो नए नाम हैं उन पे अधिक फोकस करना। जैसे ये दिया है आई, आई का विलोम क्या होता है? शुष्क। मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, अगला दिया है आकर्षण। अगला है आकर्षण। आकर्षण, इसका आप सभी को पता होगा, इसका होता है विकर्षण। और क्या होता है, इसके दो तीन नाम लिखे हैं, वो भी आप लोग ध्यान दीजिए। आकर्षण का विलोम होता है विकर्षण, और अपकर्षण भी होता है और अनाकर्षण भी होता है। तो आप ये भी याद रखिएगा। जो आपके ऑप्शन में हो वहाँ पे आप अपनी स्वेच्छा अनुसार उस ऑप्शन को टिक करिए। अगला दिया है आकांक्षा। आकांक्षा का शब्द का विलोम होता है अनाकांक्षा। अगला दोस्तों दिया है आकाश। आकाश का विलोम होता है पाताल। अगला दोस्तों दिया है आकीर्ण। आकीर्ण का विलोम होता है विकीर्ण। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप डबल टिक कर लेना इसको।
अगला दोस्तों दिया है आक्रमण। आक्रमण, इसका विलोम होता है प्रतिरक्षा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप लोग टिक कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला हमारा दिया है आगत। अगला शब्द है आगत, इसका विलोम होता है अनागत। अगला शब्द दिया है दोस्तों आगमन, इसका होता है निगमन, निगमन, आगमन, निर, निगमन, ये भी होता है दोस्तों, निगमन ये भी होता है आगमन का। अगला दिया है आगामी शब्द, इसका विलोम क्या होता है? विगत। विगत इंपॉर्टेंट है दोस्तों आप लोगों के लिए, आगामी का विगत। अगला दिया है आग्रह, इसका विलोम होता है दुराग्रह। अगला दोस्तों दिया है आचार, इसका होता है अनाचार। ये तो आप सभी लोग परिचित होंगे, बहुत बार पूछा भी जा चुका है और यूज भी होता है आमतौर की भाषा में। अगला दिया है आच्छादित, इसका क्या होता है? अनाच्छादित। अगला शब्द है दोस्तों आज़ादी, इसका होता है विलोम गुलामी। अगला दिया है दोस्तों आज्ञाकारी, इसका विलोम होता है अनाज्ञाकारी। अगला दोस्तों दिया है आज्ञा पालन और इसका विलोम होता है अवज्ञा। डबल टिक कर लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। आज्ञा पालन, आज्ञा पालन इस शब्द का विलोम क्या होता है? अवज्ञा। अवज्ञा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जा चुका है एक बार आपके परीक्षा में। अगला दिया है दोस्तों आडंबर, इसका क्या होता है विलोम? सादगी। इंपॉर्टेंट ये भी है, इसको भी आप लोग डबल टिक कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला शब्द दिया है हमारा आडंबर मुक्त। आडंबर मुक्त, इसका विलोम क्या होगा? आडंबरहीन, ये भी आप अनुमान लगा लेंगे। अगला दिया है अंगीकार या स्वीकार, इसका विलोम क्या होता है? अस्वीकार। स्वीकार देख के आप लोग अस्वीकार तो लगा लेंगे, लेकिन अंगीकार अगर कहीं पे दिया होगा तो उसका भी क्या होता है? अस्वीकार, क्योंकि अंगीकार को ही हम लोग स्वीकार बोलते हैं। ध्यान देना चीज़ों पे दोस्तों, छोटी-छोटी गलतियां एग्जाम में होती हैं और जो हमारे सिलेक्शन में बाधा डालती हैं, तो आप लोग छोटी गलतियां बिल्कुल ना करिए, क्योंकि आप सभी लोग जानते होंगे कि एग्ज़ाम में ज़्यादातर आमतौर बच्चों के साथ यही होता है कि आते हुए पाँच से सात क्वेश्चन गलत कर देते हैं और वहीं से सिलेक्शन रुक जाता है। तो आप छोटी-छोटी गलतियां बिल्कुल ना करिए। अगर आपसे आते हुए क्वेश्चन नहीं गलत हुए जिस एग्ज़ाम में, मैं गारंटी दे रहा हूं उस एग्ज़ाम में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला शब्द है अं-, अंतरंग। अंतरंग, इसका क्या होता है? बहिरंग। अगला दोस्तों दिया है शब्द अंतर्वंद। अंतर्वंद, इसका क्या होता है? बहिर्वंद।
आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है अंधकार, बहुत यूज होता है, इसका प्रकाश होता है। अगला शब्द है अकर्मक, इसका होता है सकर्मक। अगला है अकाल, इसका होता है सुकाल। अगला है अक्षम, इसका होता है सक्षम। अगला दिया है शब्द अगम, इसका विलोम होता है सुगम। ये भी पूछा जा चुका है आप लोगों के लिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। और ये अक्षम, ये भी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला शब्द दिया है अग्र, इसका विलोम होता है पक्ष। अगला दिया है अग्रज, इसका होता है अनुज। ये भी पूछा जा चुका है आपकी परीक्षाओं की दृष्टि से, ये शब्द भी इंपॉर्टेंट है। अगला दिया है अध, इसका होता है क्या? अनध, अघ अनध। अगला दिया है अघोष, इसका होता है सघोष या घोष, याद रखना दोनों, यही सघोष और अघोष Hindi से आप इसका अनुमान लगा सकते हैं। सघोष वर्ण और अघोष वर्ण आप लोगों के Hindi में हैं। अगला दिया है अचर, इसका होता है चर, इसका विलोम होता है चर। अगला शब्द दिया है अजेय, इसका होता है विलोम शब्द जेय। अगला दिया है शब्द अज्ञ, इसका विलोम होता है विज्ञ। अगला शब्द है अतल, इसका विलोम होता है वितल। अगला शब्द है अति, इसका विलोम है अल्प। मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए, हर एग्जाम की दृष्टि से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट। अति का विलोम क्या है? होता है अल्प। अगला दिया है शब्द अतिथि और इसका विलोम होता है आतिथ्य। Very very important, double tick कर लीजिए आप लोग इसको। अतिथि का विलोम क्या होता है? आतिथ्य। अतिथि का विलोम क्या होता है? आतिथ्य। आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द दिया है अतिवृष्टि। अतिवृष्टि का विलोम होता है अनावृष्टि या अल्पवृष्टि। ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, ये भी एक बार परीक्षा में पूछा जा चुका है यूपी टेट के एग्जाम में। अतिवृष्टि का विलोम क्या होता है? अनावृष्टि। अगला शब्द दिया है दोस्तों अतुकांत, इसका क्या होता है विलोम? तुकांत। अगला शब्द दिया है अथ, इसका होता है इति। अथ मीन्स होता है प्रारंभ, इति मीन्स होता है समाप्त। ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, डबल टिक इसको भी कर लीजिए। अगला शब्द ही दिया है अदेय, इसका विलोम होता है देय। अगला शब्द है अधम, इसका विलोम होता है उत्तम। ये भी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द दिया है दोस्तों अधिकार, इसका विलोम होता है अनाधिकार। अगला शब्द दिया है अधु, अधुनातन या नूतन, नूतन, इसका विलोम होता है पुरातन। ये भी इंपॉर्टेंट है और परीक्षा में पूछा जा चुका है एक बार। अगला शब्द दिया है अनंत, इसका विलोम होता है अंत। अगला शब्द है अनहोनी, इसका होता है होनी विलोम। अगला शब्द दिया है अनुक्रिया, अनुक्रिया, इसका विलोम शब्द होता है प्रतिक्रिया। अगला शब्द है अनुग्रह, इसका विलोम होता है विग्रह। अगला शब्द है अनुज, इसका विलोम होता है अग्रज। अनुज मीन्स छोटा, अग्रज मीन्स बड़ा, याद रखना। अगला शब्द दिया है दोस्तों अनुनासिक, इसका विलोम होता है निर निर्नुनासिक, निर्नुनासिक। अगला शब्द दिया है अनुपस्थित, इसका आप सभी जानते होंगे उपस्थित होता है विलोम। अगला शब्द दिया है अनुयायी, अगला शब्द है अनुयायी, इसका विलोम होता है विरोधी, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला शब्द दिया है दोस्तों अनुरुक्त, इसका होता है विरक्त, ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला शब्द दोस्तों है आत्मनिर्भर, इसका विलोम होता है अनुजीवी या परजीवी, इसको भी आप लोग डबल टिक कर लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला शब्द है आदर, इसका होता है अनादर या निरादर। आप लोग सभी लोग इस शब्द से परिचित ही होंगे, बहुत आमतौर जनरल भाषा में यूज भी होता है और बहुत पढ़ा भी होगा इस शब्द को। जैसा कि मैं बार बार आप लोगों को बता रहा हूँ, जो आप लोग को आते हैं विलोम शब्द उसमें तो आप लोग गेस कर ले जाएंगे, लेकिन जो बिल्कुल विपरीत हैं, जो बिल्कुल आप लोगों ने शब्द नहीं देखे हैं, उन पे ज़्यादा फोकस करिएगा। आगे है आदान, इसका होता है प्रदान, ये भी बिल्कुल नॉर्मल सा है। अगला शब्द दिया है आदि, इसका होता है अंत या अनादि भी कह लेते हैं, जैसा भी ऑप्शन में हो वहाँ उस तरीके से ऑप्शन में टिक करेंगे। अगला शब्द दिया है आदृत, इसका होता है अनादृत या निरादृत या तिरस्कृत, तीनों वर्ड याद रखना। आदृत का विलोम होता है अनादृत, निरादृत या तिरस्कृत। अगला दिया है शब्द आधार, इसका विलोम होता है निराधार। अगला शब्द दिया है आधुनिक, इसका विलोम होता है प्राचीन। ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भी एक बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। अगला शब्द दिया है आनंद, इसका होता है विलोम शोक। आनंद का शोक होता है या विषाद होता है, दोनों। दोस्तों आशा करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों जैसा कि मैं आप लोगों को हर एक वीडियो में बताता हूं कि कोई एक एग्ज़ाम से सिलेक्शन नहीं होता। आप लोग प्लेलिस्ट में जाके हमारे चैनल पे जो और भी क्लासेस चल रही हैं, करंट, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, ये सारी क्लासें भी आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं।
अगला शब्द है आनंदमय, इसका क्या विलोम होता है? शोकमग्न या विषादपूर्ण। शोकमग्न या विषादपूर्ण दोनों होता है। अगला शब्द दिया है आमिष, इसका विलोम होता है निरामिष। अगला शब्द है आमिष या सामिष, इसका निरामिष, ये तो दो एक ही हो गया दोनों। अगला शब्द है दोस्तों आय, इसका होता है विलोम व्यय। अगला शब्द है आयात, इसका होता है निर्यात। आप सभी लोग परिचित होंगे इन शब्दों से। अगला शब्द है दोस्तों आरंभ, इसका विलोम होता है अंत या समापन। अगला शब्द है आरोह, इसका विलोम होता है अवरोह। इसका विलोम क्या होता है? अवरोह। अगला है आर्द्र, इसका विलोम होता है शुष्क। इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। अगला शब्द है दोस्तों आर्य, इसका विलोम होता है अनार्य। ये भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी डबल टिक कर लीजिए। अगला शब्द दिया है आश्र या वैदिक, इसका होता है अनाष्ट्र। नया शब्द है, याद रखना इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगला शब्द दोस्तों दिया है आलसी। अगला शब्द दिया है आलसी, इसका विलोम होता है कर्मठ या कर्मण। अगला शब्द दिया है आलस्य, इसका विलोम होता है स्फूर्ति। ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। आलस्य का विलोम क्या होता है? स्फूर्ति। अगला शब्द है आलोक, इसका विलोम होता है अंधकार। अगला शब्द दोस्तों दिया है आवर्तन, आवर्तक, इसका विलोम होता है अनावर्तक। अगला शब्द है दोस्तों आवश्यक, इसका विलोम होता है अनावश्यक। बिल्कुल नॉर्मल सा है ये तो। अगला शब्द है आवास, इसका विलोम होता है प्रवास। अगला शब्द दिया है आविर्भूत, इसका होता है विलोम तिरोभूत या तिरोहित। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दो बार परीक्षा में पूछा जा चुका है यूपी टेट की, तो आप लोग इसको ध्यान रखिए क्योंकि आपके एग्जाम में ये आ सकता है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है। आविर्भूत का विलोम होता है तिरोभूत या तिरोहित। और एक चीज याद रखना, देखो अगला ही दिया है आविर्भाव, इसका क्या होता है? तिरोभाव। ये दोनों परीक्षा में पूछे जा चुके हैं, आप लोग इनको याद रखना। और आविर्भाव का मतलब क्या होता है? प्रकट, इसका विलोम तो तिरोभाव होता है, और प्रकट का क्या होता है? लोप। ध्यान देना, फिर मैं रिपीट कर रहा हूं। अगला है आवृत, इसका क्या होता है? अनावृत। ये चार जो दिए हैं, आविर्भूत, इसका होता है तिरोभूत या तिरोहित। और अगला दिया है शब्द आविर्भाव, इसका विलोम होता है तिरोभाव। अगला दिया है आविर्भाव का मतलब क्या होता है? प्रकट होना, और तिरोभाव का मतलब क्या होता है? लोप होना। अगला शब्द है आवृत, इसका होता है विलोम अनावृत। ये आप लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं।
अगला शब्द दिया है आशा, इसका विलोम होता है निराशा। अगला शब्द है आशीष, इसका होता है अभिशाप या साप। अगला है आशीर्वाद, इसका भी विलोम होता है अभिशाप। इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए क्योंकि ये परीक्षा में पूछा जा चुका है। अगला शब्द है आश्रित, इसका होता है विलोम निराश्रित। अगला शब्द है आसक्त, इसका विलोम होता है अनासक्त। आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द दिया है दोस्तों आस्तिक, इसका विलोम होता है नास्तिक। अगला शब्द है आस्था, इसका विलोम होता है अनास्था। अगला शब्द है आहार, इसका होता है निराहार। ये सब नॉर्मल से हैं, आप सभी इनसे परिचित होंगे। अगला शब्द है इच्छा, इसका होता है विलोम अनिच्छा। अगला शब्द है इच्छित, इसका होता है अनिच्छित। अगला शब्द दोस्तों दिया है इति, इति मीन्स समाप्त और अथ मीन्स प्रारंभ, ये अभी आ चुका है एक बार। अगला है इष्ट, इसका विलोम होता है अनिष्ट। अगला शब्द है इहलोक, इसका होता है विलोम परलोक। दोस्तों ये थे आज के हमारे कुछ महत्वपूर्ण विलोमशब्द। आप लोग वीडियो को एक से दो बार ज़रूर देखिए और चैनल को, जैसा कि मैंने बताया, चैनल के साथ जुड़िए और अधिक से अधिक सब्सक्राइब कीजिए। अगली हिंदी की क्लास में मैं आप लोगों के मध्य फिर कुछ आपके UP triple S C P T exam की दृष्टि से कोई महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया आऊँगा। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोगों को पता होगा कि आपकी परीक्षा जो UP triple S C P T है उसको ध्यान में रखते हुए मैंने जो हिंदी की क्लासेस आप लोगों की चल रही थी उसको कुछ दिनों के लिए रोक रखा है, क्योंकि इसीलिए हम आप लोगों के लिए प्रैक्टिस और या यूपी पेट के सिलेबस में जो कुछ भी है हम वही आप लोगों को दे रहे हैं, इस टाइम पढ़ा रहे हैं। तो दोस्तों चैनल के साथ जुड़िए, ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए। विकास STUDY circle परिवार आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करता है। आप सभी आगामी परीक्षा में अच्छे नंबर लेकर आएँ और सभी क्वालिफाई हों, सभी सेलेक्ट हों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।